तो यहां पर थोरली मोडिफिकेशन के लावा कुछ भी नहीं है मोडिफिकेशन कैसे करनी है देखिए एक ब्रू सेंटर में पॉइंट ले लीजिए और इन सब को जोइन करिए अब यहां पर देखिए इसका फोर्मला क्या होता था इंटीरियर एंगल निकालने का 180-360 by N कितना है 5 है तो यह करके 108 डिगरी एंगल आ गया ठीक है यह मैं अलड़ी कितनी बार डिसकस कर चुका हूँ ठीक है अब यहां पर देखिए यह सारे बराबर है तो यह इसका बाइ सेक्टर हो गया मतलब यह कितना हो गया आपका 54 हो गया ठीक है 108 का आधा 54 हो गया और ये आपका बराबर होगा सारा सारे बराबर ही होंगे अब यहाँ पे आपको modification क्या करनी है आप यहाँ पे एक point ले लीजिए ठीक है point लेने के बाद देखे ये angle भी आपका 54 होगा ठीक है ये तो आप समझते होंगे तो मतलब ये दोनों side आपकी बराबर होगी ठीक है तो ये side sequel होगी अब मैंने आपको बताया था कि एक iso-shellis triangle में ये side sequel है vertex से जो ड्रा करोगे वो perpendicular होगा, midpoint होगा तो यहाँ पे आप एक point ले लीजिए और इसको vertex से ड्रा करें वो midpoint होगा तो ये 40 है ध्यान से देखेगा ये 20 होगा और ये भी 20 होगा तो ये perpendicular distance होगा ठीक है? तो यहाँ पे आप देखिए जो आपकी O है स्पोस करो O मैं ये center माल लेता हूँ तो ये O B is equal to A B into tangent वो ही tangent concept लगाना है ये आपके पास इस तरह से दिया हुआ है ये 45, 54 है ये 20 है तो आप ये निकाल सकते हो O B, perpendicular distance ठीक है? ये सरी ये आपका O P हो गया ठीक है? O P ठीक है? tangent 54 ठीक है? ये हो गया अब tangent 54 जो है वो आपका किसके एकवल हो गया tangent 54 tangent यानि कि 90 माइनस सीटा डेटरिस कोट 36 इसके एकवल हो गया tangent 54 is equal to tangent sorry, कोट 36 इसके बराबर हो गया इतनी चीज़ समझाई अब यहाँ पे area आपको निकालना है अब area 5 देखे इस triangle का area निकालना है half into base कितना है 40 into hyperteneuse sorry, perpendicular distance कितना है a b which is equal to 40 into sorry, यह p b हो गया p b ठीक है p b तो यह 40 by 2 into quote 36 यह आपका इसका area निकल गया और ऐसे कितने similar triangles है एक, दो, तीन, चार, पाँच तो इसको thoroughly 5 से multiply कर दोना यह चीज़ solve करके आपको 2572 square meter यह आपका answer आ गया ठीक है? तब तक के लिए धन्यवाद and please if you like my videos then please do comment comment कीजेगा और बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लग रही है तब तक के लिए धन्यवाद